ना ही ये कचौरी है, ना ही ये पकौड़ा है, ना ही ये पेटीस है। ये एक गेहूं के आटे से बना हुआ बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार हुआ। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है और बनाने में बहुत ही आसान है। ये बच्चों को से लेकर बड़ों तक सभी को घर में बहुत पसंद आएगा। तो इस तरह से आप इस नाश्ते की रेसिपी को एक बार ज़रूर बनाएं। चलिए अब हम नाश्ता बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम डो तैयार करेंगे। मैंने डेढ़ कप गेहूँ का आटा लिया एक मिक्सिंग बाउल में। आटा वही जिससे कि हम रोज़ रोटी बनाते हैं। नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार, आधी चम्मच अजवाइन लेंगे, इसे हथेली पर इस तरह से मसल कर डालेंगे, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और अब हम इन सबको अच्छे से कर लेंगे मिक्स। अब हम इसके अंदर डालेंगे दो चम्मच देसी घी, तो छोटी चम्मच लिया है। और तेल, घी की जगह आप तेल का मोयन भी लगा सकते हैं। घी से बना लगाया हुआ मोयन से जो नाश्ता बनता है बहुत ही खस्ता बनेगा। ये देखिए हमारा मोयन बिल्कुल परफेक्ट है, लड्डू बन रहा है। अब हम इसका डो तैयार करेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हम इसका डो तैयार करेंगे। अब डो हमें कैसा बनाना है, डो बनाना है हमें जैसे कि हम रोज़ रोटी बनाते हैं ना, उसी तरह का थोड़ा सॉफ्ट डो तैयार करना है। और ये देखिए डो बनकर अब मेरा तैयार हो गया है। अब मैं इसे ढककर पाँच मिनट के लिए रख दूँगी। और जब तक हम बना लेते हैं स्टफिंग, मैंने तीन मीडियम साइज़ के आलू उबाल लिए थे, उसे ठंडा कर कर छीलकर इस तरह से मैश कर लिया है। अब हम लेंगे एक कढ़ाई, कढ़ाई गैस के ऊपर रख दी। इसके अंदर एक छोटी छोटी चम्मच डालेंगे तेल, और तेल जैसे ही गर्म होगा तब हम डालेंगे आधी चम्मच जीरा, आधी चम्मच जीरा, आधी चम्मच सौंफ और थोड़ी सी राई और दो पीच हींग। और जैसे ही तड़कने लगेगा उसके बाद हम आधी मीडियम साइज़ की प्याज को काट कर डाल देंगे, दो हरी मिर्च और पाँच छः कड़ी पत्ता। आधा मिनट तक इन्हें भून लेंगे, कलर डार्क नहीं करना है। एक चम्मच डाली है लाल मिर्च का पाउडर, आधी चम्मच डाला है हल्दी पाउडर, एक चम्मच डाला है धनिया पाउडर और नमक डाले स्वाद के अनुसार। आधा चम्मच डाला है हमने भुने हुए जीरे का पाउडर, थोड़ा सा डाला है हमने गरम मसाला। इन सबको हम डेढ़ मिनट तक भून लेंगे। उसके बाद हम डालेंगे इसके अंदर जो मैश किए हुए आलू, इसे अच्छे से कर लेंगे मिक्स। और देखने से ही पता चल रहा होगा कि कितनी जल्दी हमारी स्टफिंग बनकर तैयार हो। नहीं ज़्यादा पकाना, ना ही ज़्यादा मेहनत, बहुत ही कम समय में ये स्टफिंग भी बन जाती है। और इस स्टफिंग से आप पराठे भी बना सकते हैं और बहुत ही कम तेल में बनाएं। आधा चम्मच डाला है मैंने चटपटे फ्लेवर के लिए अमचूर पाउडर और डाला है हरा धनिया। अमचूर पाउडर नहीं है तो चाट मसाला डाल सकते हैं, वो भी नहीं है तो नींबू का रस डाल दे, क्योंकि हमें बनाना इस नाश्ते को एकदम चटपटा। स्टफिंग बनकर तैयार है, इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। तब तक हम बनाते हैं आटे को देख लेते हैं और आटे को और चिकना कर लेते हैं। हाथों पे तेल लगाकर मैंने इसे मसल मसल कर और चिकना कर लिया। हमारा डो बनकर रेडी है। अब हम पूरे आटे को हम चकले के ऊपर लेंगे या चॉप बोर्ड के ऊपर लेंगे, इसके तीन लोए बना लेंगे और दो लोए को हम रखेंगे साइड में और एक लोए को लेंगे और इसे चकले के ऊपर सूखा आटा लगाकर अच्छे से बेल लेंगे। अब जितना बड़ा हो सके हमें उतनी लंबी यानी बड़ी रोटी बेलनी है।
देखिए, इस तरह से आप इसे कोई शेप के ऊपर ध्यान ना दें, इसे अच्छे से जितना भी बड़ा हो सके उतना बड़ा बेल लें। और इसके ऊपर लगाएँगे हम तेल, पूरी तरफ़ लगाना है हल्का हल्का तेल इसके ऊपर, और उसके ऊपर लगाएँगे सूखा आटा। आटे की जगह मैदा भी लगा सकते लेकिन आज हम बना रहे आटे से तो इसलिए हमने आटा ही लगाया है। अब हम इस तरह से फोल्ड कर लेंगे और इसके ऊपर भी लगाएँगे थोड़ा सा तेल और इसी के ऊपर भी सूखा आटा लगा देंगे और इसे भी एक बार और फोल्ड कर देंगे। ये इसलिए ऐसा करें कि ताकि जो हमारा नाश्ता बनेगा एकदम बहुत सारी परतों वाला, लेयर वाला, जैसे कि मिलते हैं ना बेक समोसा वगैरह, उसी तरह से परतें बनेगी इसके अंदर। और इस तरह से इसे रोल कर लिया। देखिए इस तरह से रोल बनकर तैयार है, इसे थोड़ा लंबाई में कर लेंगे। अब हमें ये देखिए कितनी परत आ गई है गेहूँ के आटे में, जैसे बेक समोसे में आती है ना। अब इसके हम कर लेंगे तीन लोए और देख सकते हैं कितनी सारी परतें दिख रही है। इस तरह से अब हम एक लोहे को लेंगे और सूखे आटे में लपेट लें और इसे बेलन से हम की सहायता से बेल लेंगे। अब हमें इसे पूरी से थोड़ा सा बड़ा बेलना है और ये देखिए इस तरह से बेल लिया। अब इसका शेप हमें किस तरीके से ना, अब हम एक कटोरी लेंगे, कटोरी के ऊपर हम इस तरह की जो हमने छोटी रोटी बनाई ना इसे रख देंगे और इसके बाद हमें भरेंगे इसके अंदर स्टफिंग। और स्टफिंग भरने में बिल्कुल कंजूसी नहीं करना क्योंकि हम ये बड़े साइज़ का नाश्ता बना रहे हैं तो इसलिए हमने अच्छे से दो टेबल स्पून भरकर हमने स्टफिंग भरी है और आप चाहे कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। इसे मोमोज़ की तरह इस तरह से सील कर ले। देखिए ये मोमोज़ की तरह हमने इसे सील कर लिया है और देख सकते हैं ना कितना सा अच्छे से हमारा इस तरह से नाश्ता हमने बनाकर तैयार कर लिया है। इसी तरीके से हम दूसरे नाश्ते को भी बना लेंगे। इससे क्या होगा, जो कटोरी में रखने से जो नाश्ता बनेगा ना ये एक ही शेप का बनेगा और एक जैसा ही बिल्कुल कुछ भी शेप में आगे पीछे नहीं होगा। और ये देखिए कितना सारा हमारा नाश्ता बनकर तैयार होगा, ना ही ये फटेगा। और तेल गर्म होने के लिए हमने रख दिया था। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और इसे मीडियम फ्लेम पर हम तल लेंगे। ये देखिए इस तरह से आप हम इसे अलट पलट करते हुए हल्के हल्के डॉट्स आने लगे। atte ka nashta बहुत ही जल्दी तला जाता है, इसे तलाने में ज़्यादा समय नहीं लगता है। ये फ्राई जैसे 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 फ्राई होने लगेगा इसका कलर चेंज होने लगेगा और ये हल्का गोल्डन हो जाएगा, तब समझे कि हमारा नाश्ता बनकर तैयार है। अब मैं इसे निकाल लूँगी और इस नाश्ते को मैंने सर्व किया है केचप के साथ। आप चाहे तो हरी चटनी के साथ, इमली की चटनी के साथ, किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगेगा। ऐसा लग रहा है ना कि कचौरी बनी, लेकिन ये कचौरी नहीं है। देखा ना कितना आसान इसे बनाना, नहीं फुलाने का झंझट, लेकिन खाने में टेस्ट कचौरी से भी अच्छा आएगा। यकीन मानिए कि इस तरह के नाश्ते को एक बार आप ज़रूर बनाएं और अपने बच्चों से और बड़ों को ये नाश्ता ज़रूर खिलाएं और अपनी फैमिली के साथ इस नाश्ते की रेसिपी को एंजॉय करिए। अगर आपको मेरी ये खस्ता सी, देखिए पास से बता रही हूँ कि कितना खस्ता हमारा नाश्ता बना है, कितनी परत वाला, देख सकते हैं ना कितना बढ़िया लग रहा है। तो इस तरह के आप मेरी नाश्ते की रेसिपी को एक बार ज़रूर बनाएं और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो आप मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरी मज़ेदार से आने वाली रेसिपी आपको मिलती रहे। फिर मिलती हूँ मैं नई रेसिपी के साथ, नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।